Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT। दोस्तों, अगर आप बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन परिषदीय विद्यालयों में बतौर शिक्षक शिक्षिका भाई बहन के रूप में काम कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए इम्पॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव होने जा रहा है, क्योंकि परिषदीय विद्यालयों के बच्चों को पाँच सौ रुपये दोस्तों मिलने वाले हैं। और ये रुपए क्यों मिलेंगे दोस्तों? कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के कारण लंबे समय से बच्चों के लिए विद्यालय बंद रहे, बच्चों की शिक्षा दीक्षा प्रभावित रही। एक तरफ शिक्षक भी परेशान रहे क्योंकि ऑनलाइन मोड पे जो एजुकेशन का प्रारूप है उसके लिए शिक्षकों को बहुत ही जद्दोजहद करनी पड़ी। लेकिन कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी ने जो चैलेंज प्रस्तुत किया, अब ना केवल विद्यार्थीगण, समाज, बल्कि शिक्षकगण भी एक नई व्यवस्था को अपनी ज़िंदगी में शुमार करने के लिए दोस्तों एक प्रकार से बाध्य हुए और वो अब जीवन की संस्कृति का अभिन्न हिस्सा हो गया। ऑनलाइन एजुकेशन के माध्यम से स्मार्टफोन डिवाइसेस का काफ़ी यूज़ हुआ। अब और अब भारत सरकार प्रत्येक शिक्षक को, पूरे भारत में तकरीबन 25 लाख शिक्षक शिक्षिका भाई बहन काम कर रहे हैं और अब 25 लाख शिक्षकों के लिए दस हज़ार रुपये दोस्तों मिलेगा। और किसके लिए मिलेगा? लर्निंग इन्हांसमेंट प्रोग्राम के तहत उन्हें टेबलेट्स दिए जाएँगे। और ये टैबलेट क्यों दिए जाएँगे? टैबलेट इसलिए दिए जाएँगे कि बच्चों का जो भी पढ़ाई में नुकसान हुआ है उसकी भरपाई शिक्षक कर सकें। सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे ये होगी कि पाँच सौ रुपये उच्च प्राथमिक विद्यालयों में पढ़ने वाले बच्चों के खाते में तो जाएगा ही, और ये जाएगा निपुण भारत मिशन के तहत। कक्षा एक से पाँच तक निपुण भारत मिशन का दायरा दोस्तों ऑलरेडी है। अब इसमें जो बातें हो रही वो छः से आठ तक के बच्चे जो भी हैं उच्च प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे, उनके अकाउंट में पाँच सौ रुपये दोस्तों जाने हैं। आइए पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन, पूरी की पूरी लेटेस्ट अपडेट से आपको रूबरू कराते हैं। कोविड नाइन्टीन के चलते पढ़ाई में हुए नुकसान की भरपाई हेतु केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा लर्निंग रिकवरी प्लान दो हज़ार बाईस तेईस जारी हो गया है। लर्निंग रिकवरी प्लान में दोस्तों पढ़ाई के नुकसान की भरपाई के लिए स्कूलों में लागू होगा learning recovery plan. Learning recovery plan के तहत उच्च प्राथमिक स्तर के बच्चों को पढ़ाई में मदद वास्ते पाँच सौ रुपए की मिलेगी धनराशि। कोविड के चलते लंबे समय से बंद रहे स्कूलों के कारण बच्चों की पढ़ाई का नुकसान न हो, इसके लिए लर्निंग रिकवरी प्लान तैयार किया गया। सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में इसे लागू कर बच्चों की पढ़ाई में हुए नुकसान की भरपाई की जाएगी। इसमें शिक्षकों, छात्रों और अभिभावकों को भी शामिल किया जाएगा। कक्षा एक से तीन व आगे की कक्षाओं के लिए अलग-अलग प्लान तैयार किए गए हैं। इसे केंद्रीय स्तर पर स्कूल शिक्षा विभाग ने तैयार कर लागू किया गया, जिसे पूरे प्रदेश में लागू किया जाएगा। इसकी तैयारी भी शुरू कर दी गई है। इसके आंशिक भाग पर पहले से भी अमल किया जा रहा है ताकि स्कूल बंदी के दौरान बच्चों को अधिक नुकसान न हो।
हर बच्चे की दोस्तों होनी है ट्रेसिंग। स्कूल बंदी के दौरान सबसे बड़ी समस्या यह है कि अभिभावक शहरी क्षेत्र छोड़कर गांव आदि में चले जाते हैं, उनके साथ उनका परिवार भी पलायन कर जाता। अनेक कारणों से बच्चे स्कूल आना छोड़ देते हैं। ऐसे में हर बच्चे को तलाशने और उसकी शिक्षा को जारी रखने की जिम्मेदारी शिक्षकों को सौंपी गई है। छात्रों को दिया जाएगा स्टाइपेंड। लर्निंग रिकवरी प्लान के तहत यह योजना भी तैयार की गई है कि सत्र 2022-23 की शुरुआत में उच्च प्राथमिक स्तर के बच्चों को पाँच सौ रुपये की धनराशि दी जाएगी ताकि यह उनकी पढ़ाई में मदद कर सके। बच्चों के लिए पढ़ाई के अलग से पहला प्लान तैयार कर छूटे हुए कोर्स की भरपाई कराई जाएगी। एनसीईआरटी बच्चों के लिए ब्रिज कोर्स भी कराएगा। विकल्प भी तैयार दोस्तों किए गए हैं। नए सत्र के लिए पढ़ाई के विकल्प भी तैयार किए गए। यदि बीच सत्र में किन्हीं कारणों से स्कूल बंद हो जाते हैं तो उनकी पढ़ाई को स्वतंत्र बनाए रखने के लिए पहले से योजना तैयार की गई। बच्चों को शैक्षणिक सामग्री की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के लिए विशेष प्लान तैयार किया गया है ताकि स्कूल बंदी के दौरान उन्हें इससे मदद मिल सके। ऑनलाइन की आदत भी अब बच्चों को रहेगी। शिक्षकों व छात्रों की अनेक ऑनलाइन मोड से भी कनेक्ट रखा जाएगा। शिक्षकों को प्रशिक्षण और बच्चों की लर्निंग रिकवरी के लिए पढ़ाई जारी रहेगी। इसके लिए Nishtha, Diksha, school readiness programme, content sending, school मोहल्ला व क्लस्टर जैसे कंसेप्ट का उपयोग किया जाता रहेगा। इसका उद्देश्य बच्चों को पढ़ाई में हुए नुकसान से उबारना है। दोस्तों ये पत्र है मनीष गर्ग का, आप ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं। भारत सरकार शिक्षा मंत्रालय स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग शास्त्री भवन नई दिल्ली से पत्र जारी हुआ है और यहाँ पे बात हो रही है कि COVID nineteen pandemic has caused an unprecedented public health emergency that has led to severe disruptions in normal life, including closures of school. Extended school closures have interrupted the learning process of children and caused learning gaps at every stage. बात दोस्तों यही हो रही है कि कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी ने ज़िंदगी के हर एक क्षेत्र को प्रभावित किया। विद्यालय बंद हो गए और हर एक स्टेज में बच्चों को नुकसान हुआ। Several initiatives have been taken up by the department in the year 2021-22 to ensure that the school going students do not lag behind in their studies during this COVID-19 pandemic. बहुत से मेजर्स लिए गए कि 2021-22 सत्र में कि बच्चे पढ़ाई में पीछे न हों। In this regard, a comprehensive COVID action plan had been shared with the states and union territories on 4th May 2021, outlining the role of local bodies, formation of nodal group at village home, village town level, conducting door-to-door help desk based app-based survey to identify out of school children, their mainstreaming and resource sharing. बच्चों के को जो है वहाँ पे विलेज लेवल पे कमेटी बनाई गई, डोर टू डोर सर्वे हुआ ताकि बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा में लाया जा सके। National Achievement Survey has also been conducted on 12th November 2021 to analyze the health status and learning gaps of education system.
नेशनल लेवल पे एक उपलब्धि का सर्वेक्षण कराया गया 12 नवंबर 2021 को, ये देखने के लिए कि बच्चों का स्वास्थ्य का कैसा है और बच्चों को जो सीखने में जो गैप आया, जो अंतराल आया, वो क्या है। Based on the results of NAS, schools will have to prepare a focused strategy and reimagine the teaching learning process and introduce a suitable method of delivering quality education in this period. अब इस जो लर्न, जो NAS का आंकड़ा है उसके आधार पे विद्यालयों को फोकस्ड वे में रणनीति बना करके बच्चों का जो अधिगम का अंतराल है, जो उनकी पढ़ाई में कमी हुई है, जो उनके अंदर गैप्स आए हैं, उसकी भरपाई करनी होगी। अब दोस्तों आप वीडियो पे बने रहें क्योंकि हम आगे बात करने जा रहे हैं। 2022-23 में 500 रुपये बच्चों को मिलेंगे और शिक्षकों को 10,000 रुपये मिलने हैं टैबलेट के लिए। Further, in order to mitigate the impact of the pandemic, there is an imperative need to have an urgent and appropriate strategy to ensure continuum of learning. We have taken a multi-pronged and holistic approach to ensure that children received suitable support. तो दोस्तों यहीं पे बात हो रही है कि जो ये जो कोरोना नामक वैश्विक महामारी है उसके इम्पैक्ट को कम किया जा सके। इसके लिए इस समय आकस्मिक रूप से एक स्ट्रेटजी बनानी होगी, एक उपयुक्त रणनीति बनानी होगी ताकि बच्चों की शिक्षा सतत चल सके। Keeping in view the above, a comprehensive learning recovery plan LRP has been prepared with the, with which delineates the action to be undertaken by each stakeholder, include indica-, indicative annual calendar and ac-, activities, existing interventions which can be utilized and additional support with funding as a one-time measure. The states and union territories may prepare their AWP and B 2022-23 and include following interventions in their project approval board proposed. अब यहाँ पे PAB में इनको ये चीज़ जो है प्रस्तावित करनी होगी, क्या करनी होगी। Learning Enhance-, Enhancement Program LEP for all students, all children will be provided this package in the beginning of the academic session, uh, 2002 to 23. Financial support at the rate of 500 per student for all students at upper primary and secondary will be provided. Grades 1 to 5 are already covered under Nipun Bharat Mission. तो आप मान के यहाँ पे चलिए कि कक्षा एक पा-, से 5 पहले से शामिल हो गया, 6 से 8 और सेकेंडरी लेवल पे प्रत्येक बच्चे को 500 रुपये दोस्तों मिलेंगे ताकि वो अपनी जो कोविड नाइन्टीन के दौरान, अ, उनकी जो एकेडमिक, अ, जो उनकी ज़रूरतें थी, वो शैक्षिक आवश्यकता जो उनकी थी उसको वो पूरा कर सके, वो कॉपीज़ ले सकें, पेंसिल ले सकें, पेन ले सकें। एक प्रकार से बच्चों में, एक प्रकार से बच्चों के अंदर फिर से इग्निशन करना होगा ताकि वो शिक्षा के मुख्य धारा में आ सकें। टीचर रिसोर्स पैकेज क्या है? TRP to continue with the hybrid mode of learning, the uses of tablets will enable teachers to use the resource and content on various digital portals and show them to the students. Financial support at the rate of rupees, दोस्तों दस हजार रुपये पर टीचर मिलेंगे for tablets will be provided for 25 lakh teachers at the primary level. Primary level पे तकरीबन 25 लाख शिक्षक शिक्षिका भाई बहन पूरे देश में काम कर रहे हैं और उन्हें दस हजार रुपये मिलने हैं टेबलेट के परचेजिंग के लिए। Oral reading fluency study O R F is the ability to read age appropriate known as well as unknown text at a certain minimum pace accurately and with comprehension. Support will be provided for conducting, conducting this study. Financial support at the rate of 20 lakh per state or union territories will be provided covering all state and union territories. तो दोस्तों 20 लाख रुपए oral reading and fluency study के लिए प्रत्येक जो है राज्य को दिए जाएंगे, केंद्र शासित प्रदेश को दिए जाएंगे, ताकि पठन क्षमता का बच्चों में विकास हो सके। ICT facility to BRCs. ICT facilities at BRC level will enable them to take up a substantial load of teacher capacity building with the help of face-to-face as well as online teaching learning techniques, tools, content and resources aimed at improving the quality and efficiency of the teaching learning process. Final, financial support of at the rate of 6.4 lakh non-recurring and rupees 2.4 lakh recurring cost including for tablets will be provided for ICT facility in each BRC. तो दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि छः लाख चालीस हज़ार और दो लाख चालीस हज़ार रिकरिंग नॉन रिकरिंग अमाउंट के रूप में यहाँ पे बीआरसी को प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वहाँ पे आईसीटी की फैसिलिटी अवेलेबल किया जा सके। अब बात हो रही है क्लस्टर लेवल पे क्या करेंगे, एनपीआरसी लेवल जिसे हम बोलते हैं। Strengthening of CRCs, mobility support to CRCs. The CRCs need to undertake, undertake regular visits and organize monthly meetings to discuss academic issues and design strategies for better school oblique student performance. Financial support of at the rate of rupees 1000 per CRC will be provided as mobility support for visit by CRCs to provide support during the COVID pandemic.
1000 रुपये सीआरसी को भी दिए जाएंगे क्लस्टर लेवल पे। I would request to initiate the process of implementing the above plan and ensure that all stakeholders participate in the process of mitigating the learning loss caused by pandemic. The detailed learning recovery plan is enclosed for further necessary action at our, uh, your end. With regards, yours sincerely, Manish Garg. तो education secretaries, SPDs, director SCERT of all state you and union territories को ये पत्र दोस्तों गया है और ये पूरे भारत सरकार का विज़न है कि ये सारी चीज़ें मेंटेन हों। आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन, लेटेस्ट अपडेट्स, आशा करता हूं कि आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें, अपने जैसे दोस्तों तक जरूर शेयर करें। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.